देखिए उनकी दो विशिष्टाय हैं और दो चीजों में वो बहुत माहिर हैं पहला तो बड़े आत्म विश्वास के साथ सफेज जुट बोलना कोई भी और दूसरा एक सूरत बनाके ये सिद्ध करना की पूरी दुनिया जो है उनके पीछे पड़ी हुई है इस प्रक्रिया से उन्होंने एक समय में पूरे देश का मूर्ख बनाया फिर हम साथियों का मूर्ख बनाया फिर एक प्रदेश के लोगों पर डोरे डाला यहां तक तो बात आती जाती रही सरकार जीते हारें लेकिन अगर कोई देश की बात थी और मुझसे अचानक किसी इंटर्विव में एक वाक के निकला तो उसमें नित्ती परेशानी कि वह आया बात करें तो उन्होंने एक बार भी यह नहीं कहा मैं तो यह पूछना जाता हूँ आपको तो किसी ने टर्रिस नहीं कहा पर हां आप मुझे यह बताए देश को बताईए कि क्या पिछले चुनाओं में आपके घ सब्सक्राइब करते हैं कि मुझे कवी है अरे बया मैं तो पड़ा लिखा हूँ थ्रौट फस्क्लास गोल्ड मैडलिस्ट हूं कॉलिज में 17 साल तुम तो एक ऐसे हास्ते कलाकार को लिए घूम रहे हो पर दसवी तीन बार में हुई है तो तुम कल लोगने बहरे हैं और दूसरे के खिलाफ चुनाम में भीशन वार पर करते हैं ठीक है खोभ इक घूसरे के राजियरे दुश्टियों करते दूद्र बादी को इसी राष्ट्रिय खंड़ता के मुद्दों पे खोच चुके हैं इसी पंजाब में बली चड़ चुकी है प्रधान मंत्री कश्मीर से लेके कन्या कुमारी तक भारत का संविधान इकसार कर चुके हैं तो वह चुनाव में तो लड़ रहे हैं वह कहां बनना चाह रह इस देश को तोडने वाली किसी भी चीज के खिलाफ मैं खुन की आखरी बूंद तक लड़ूँगा। है कि एक बार बोले कि क्या चुनाव चुनाव करता है इतनी बात कहने में क्या दिक्कत है कि मैं खालिस्तान के खिलाफ हो मैं कहरा हूं मेरे तु प्रपोगंड़ा आपने वेश्विक करा दिया पंजाम में चुटकुले कभी समयनों के वारल करवा दिये पर अब जब यह लोगों को बात पता चली क कि तुम्हारा बेसिक इंटेंशन क्या है तो क्या नहीं मैं तो एसा हूं मेरे पीछे पड़ यह विक्टिम कार्ट बहुत खेल लिया मैं तो गरीब आदमी हूं बात निकलेगी तो तरह दूर तलग जाएगी इस अब आपको थो कया थे मिलए लड लाग इन थे अलग देश के आजादी नहीम हिलेए कि नुक्रिम डियर एक पार्टी नेताן से बात करने की कोशिश्वकार दिया समय ने भिया। किस पार्टी में हुँं है । 2016 के आखर में लड़ा उए उसकी में हो मैं मैं आदमी पार्टी से निकाला गया हूँ मैंने स्तीफा दिया आए जो आदमी कहता था स्वरागाशय पार्टी है वो जब से पार्टी मनिये तब से धिक्ष्व बना बेठा है अपनी जेम में और आम आदमी पार्टी के दूसरे तीसरे चोथे नंबर वाले कारेकरतां को बता दूँ ज़्यादा ख्वाब मत पालो अब दामाज जी आने वाले हैं अब बेहन जी आने वाली हैं यह वहीं ले जाएगा और लोगों कराएगा उन चेलों को च कोई मिलता नी तो उसके लिए बोले उसके लिए बोले अरे तुछ इधर-धर की बात नगर भाई यह बता कि खालिस्तान के विरोध में तेरा क्या स्टमेंट यह बता कि तेरे घर पे लोग आये थे आते थे यह नहीं आते थे और बता दे नहीं तो मैं बता दूंगा